नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास moto g31 है या फिर जी सीरीज़ का कोई भी मॉडल है तो यहाँ पे आप पावर बटन एंड कॉल की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। पावर बटन से कॉल काटने के लिए जो सेटिंग करते हैं उसके लिए आप चले जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी का, ये रहा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको पावर बटन एंड कॉल का जो ऑप्शन है ये देखने को मिलेगा, तो आप इसे ऑन कर देंगे। अब ऑन करने से क्या होगा, जब भी आपकी कॉल आती है काटने के लिए आप पावर बटन को दबाएंगे तो कॉल कट हो जाएगी, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे पावर बटन एंड कॉल को इनेबल कर सकते हैं। अगर आपको बंद करना है तो यहाँ से आप ऑफ भी कर सकते हैं। ये ऑफ हो गया है, ये ऑन हो गया है, तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा। तो इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।